PM Modi ने अपने कार्यक्रम mann ki baat के जरिए एक बार फिर देश को संबोधित किया। नए साल के पहले संबोधन में पीएम ने चुनावों पर फोकस करते हुए पांचों राज्यों की जनता को साधने की कोशिश की। यानी आज के कार्यक्रम में पीएम ने चुनावी राज्यों से जुड़ी बातों का ही जिक्र किया। तो क्या कुछ बोले पीएम, जानने के लिए देखिए ये रिपोर्ट। चुनाव के चलते अब हर कार्यक्रम में pm modi चुनाव राज्यों पर फोकस करते नजर आ रहे हैं। 26 जनवरी के दिन पीएम ने उत्तराखंड की टोपी और मणिपुर का गमछा पहनकर जनता का ध्यान आकर्षित करने की कोशिश की थी। एनसीसी कैडेट्स को संबोधित करते हुए पगड़ी पहनी थी और अब अपने mann ki baat कार्यक्रम के जरिए भी पीएम ने चुनावी राज्यों को साधने की कोशिश की। अपने संबोधन के दौरान पीएम ने जाट राजा महेंद्र प्रताप का जिक्र किया और इसके साथ ही वो बीएचयू का भी जिक्र करना नहीं भूले। pm modi ने उत्तराखंड और मणिपुर का भी जिक्र किया, जहां विधानसभा चुनाव होने वाले हैं। खासकर pm modi ने जाटों की नाराजगी दूर करने की कोशिश की, क्योंकि उत्तर प्रदेश में बीजेपी जाटों की नाराजगी का सामना कर रही है। अपने संबोधन में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा, राजा महेंद्र प्रताप सिंह ने एक टेक्निकल स्कूल की स्थापना के लिए अपना घर ही सौंप दिया था। उन्होंने अलीगढ़ और मथुरा में शिक्षा केंद्रों के निर्माण के लिए खूब आर्थिक मदद की। इसके अलावा पीएम ने शिक्षा और पद्म पुरस्कार का जिक्र करते हुए उत्तराखंड की बसंती देवी को भी याद किया, जिन्हें पद्मश्री से सम्मानित किया गया है। साथ ही उन्होंने मणिपुर की लोरेम्बम बीनो यादव का जिक्र भी किया। बता दें, उन्हें भी पद्मश्री से सम्मानित किया गया है। वहीं पीएम ने कोरोना की नई लहर का जिक्र करते हुए सरकार के काम की तारीफ भी की। पीएम ने कहा कि ये भी गर्व की बात है कि अब तक करीब करीब साढ़े चार करोड़ बच्चों ने कोरोना वैक्सीन की डोज ले ली है। सभी बातों के अलावा इस कार्यक्रम में पीएम ने उन राज्यों पर खास फोकस रखा जहां पर विधानसभा चुनाव है। DB Live की रिपोर्ट।